तो Rikku chikku ki kahani में आपका स्वागत है गाइस। तो आप देख सकते हो यहाँ पे Rikku chikku की मम्मी गाय की तरफ देख रही है और दोनों गाय को बहुत भूख लगी है। दो दोस्तों देखो बच्चों कैसे, और यहाँ पे देखो बच्चों कैसे Rikku chikku की मम्मी ने सारा किचन सजाया है। और पता नहीं आज दो दो चूल्हे क्यों निकाले गए हैं और इतने सारे स्टील के बर्तन और वो मिट्टी के बर्तन भी कहाँ चले गए। Rikku chikku की मम्मी आपने तो बताया ही नहीं। अरे बताइए Rikku chikku की मम्मी, आप तो पुतले की तरह खड़ी हो, कुछ बोल ही नहीं रही हो। और यहाँ पे देखो Rikku chikku आराम से बहुत सारा झाग बनाकर खुद ही नहाने ये गए हैं तालाब में दोस्तों। ओहो, और देखो नहाकर इतना झाग बना लिया है अभी देखो। अरे Rikku Rikku उठो उठो जल्दी जल्दी, ये झाग में क्या कर रहे हो? अगर तुम डूब गए तो तुम्हारी मम्मी नाराज हो जाएगी, कैसे निकालेंगे तुम्हें? अरे उठो उठो, चलो मैं तुम्हें नहला देती हूँ। ओहो, अरे रे अरे रे रे देखो, अरे गैया को तो कितनी भूख लगी है। ओहो देखो कैसी आवाजें कर रही है। अरे हाँ ना, सुबह से इसको खाने के लिए ही नहीं मिला। मैं सुबह से सोच रही थी इसको खाने के लिए दे दूं, और देखो सुबह से मुझे काम में ना फुर्सत ही नहीं थी। बेचारी गैया भूखी रह गई है। ओहो अब क्या करे। चलो चलो, अरे मुझे तो टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। गैया के लिए तो मैंने बहुत अच्छा घास हरी वाली लेकर आए थे Rikku के पापा। और ये देखो स्टार वाला कटोरा है, इसमें वो हो सारी चीजों को यानी घास को डालकर मैं गैया को दे दूंगी और गैया बहुत खुश हो जाएगी। देखो मेरी गैया तो बड़ी होने लगी है, वाह। <laughs> अरे रे क्या हुआ Rikku chikku की मम्मी, आप तो बड़े खुश लग रहे हो। अरे खुशी की तो बात है ना भाई, मेरी गैया इतनी बड़ी हो गई है, देखते देखते देखो कैसे दिन निकल गया है। ओहो अब मिट्टी के बर्तन, अरे रे Rikku की मम्मी आपके मिट्टी के बर्तन, वही तो मैं पूछने वाली थी, आपके मिट्टी के बर्तन कहाँ चले गए? अरे मेरे मिट्टी के बर्तन तो मैंने बेच दिए हैं कांता जी। अरे रे मेरा नाम कांता नहीं है गैया। ओहो Rikku की मम्मी मेरा नाम तो रश्मि है। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है। अरे रे चलो चलो जल्दी से, मेरा तो काम रह गया है। मैं एक काम करती हूँ, पहले फ्रेश हो जाती हूँ। अरे इनको कौन उठाएगा अगर मैं नहीं उठाऊंगी तो? ओहो मुझे तो इनको उठाना ही पड़ेगा। अरे बेटा Rikku chikku, अरे बेटा Rikku chikku उठ जाओ उठ जाओ। अरे यहाँ पे पता नहीं स्कूल अच्छा कहाँ पर है। यहाँ पे गांव में आने के बाद तो सारा स्कूल ही इनका छूट गया और वापस से हमें गांव छोड़कर हमें वापस से अपने घर आना पड़ा। यही तो प्रॉब्लम है भाड़े से रहने वालों का, कभी गांव में या कभी शहर में रहना पड़ता है। ओहो अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अरे कोई बात कैसे नहीं बोल रही हो रश्मि जी, जो रहता है ना उसी को पता है। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है। अरे बेटा Rikku chikku जल्दी उठो, मुझे ज़रा फ्रेश होकर मैं आती हूँ। देखो सारा घर गंदा पड़ा है साइड का, ओह प्लास्टर करानी है घर पर, पैसों की जरूरत है। ओहो अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है। ओह अरे क्या हुआ मम्मी, इतने सुबह सुबह क्यों उठा रही हो? अरे बेटा वो सुबह उठाना पड़ेगा ना बेटा। मम्मी मम्मी ऐसे लग ही नहीं रहा है कि मैं गांव से घर आ गया हूँ, ऐसे लग रहा है कि मैं अभी तक घर में ही हूँ। ओहो गांव में हूँ। मम्मी कितना अच्छा था ना सब कुछ वहां पर। अरे सही कह रहा है रिकू, मुझे भी ऐसे ही लगा कि मैं वहां पर हूँ, ऐसे लग ही नहीं रहा था कि मैं गांव से शहर भी आ गया। अरे तुम्हारी बड़बड़ बंद करो बच्चों, एक तो मेरे कपड़े का हाल बुरा हुआ चला जा रहा है, तुम्हारी वजह से मेरी नींद भी नहीं खुल रही। ओहो ठीक से, मुझे नींद ही नहीं लग रही थी, ऐसे लग रहा है ऐसे तो मैं बीमार हो जाऊंगा। अरे ओ Rikku chikku की माता, यहाँ पर ये सामान क्यों ऐसे रगड़ा के रखा है? दो दो चूल्हा बाहर निकाल दिया, सारे स्टील के बर्तन कितने महंगे होते हैं, तुम्हें तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ता। अरे रे जल्दी आओ रिक्कू की मम्मी, ये क्या तमाशा लगा के रखा है तुमने? अरे भाई तमाशा नहीं है, मैं यहाँ पे आज कुछ तो चीजें बनाने वाली हूँ खाने के लिए। तुम्हें पता है ना गांव से मैंने बहुत ही बड़े बड़े ओह पैकेट्स लेकर आई थी मसाला वाला, उसी को मैं बनाने वाली हूँ और बच्चों के लिए और तुम्हारे लिए दे दूंगी। ओहो अच्छा अच्छा, अरे मैं तो भूल ही गया, सही बात है। अरे मैं तो भूल ही जाता हूँ भाई, क्या करूँ, मुझे तो याद ही नहीं रहता। सलूट है भाई तुम्हें, जो तुम्हें हर बात याद रहती है रिक्कू की मम्मी। अरे बाबा ऐसे ही थोड़ी घर चलाया जाता है, किसी का तो दिमाग चलना ही पड़ता है। अरे वो तो है रिक्कू की मम्मी, मैं तो रिक्शा चलाने वाला आदमी हूँ, मुझे कहाँ इतना दिमाग, सारा दिमाग तो तुम्हारे पास ही है। अरे मम्मी पापा आप लोग अपने झगड़े बंद करो और प्लीज हमें खाने के लिए कुछ दे दो। अरे रे रे हाँ हाँ बेटा हाँ हाँ, तुम्हारा तो अलग ही भूख है बेटा, ला कर देता हूँ, तुम्हारी मम्मी देगी। मैं तो रात को ही लेकर आया था गांव से, अभी जो भी है तुम्हारी मम्मी बना कर देगी, ठीक है ना, तुम खा लेना, मैं जरा फ्रेश होकर आता हूँ। अरे गैया को कुछ अभी तक दिया नहीं चारा। अरे रिक्कू की मम्मी गैया को चारा दे दो, काफी टाइम हो चुका है, तुमने अभी तक उसको कुछ दिया ही नहीं। अरे हाँ हाँ देती हूँ बाबा देती हूँ, उसी की थी, थी चिंता लगी हुई है मुझे भी, मैं भी तो उसी की सोच रही थी। अरे गैया तो इतनी बड़ी हो चुकी है, वाह वाह बहुत बढ़िया।
चलो चलो। अरे रे प्यारी प्यारी गैया, मैं रुको तुम्हारे लिए अभी ये देती हूँ यहाँ से। ओहो, चलो चारा डाल देती हूँ इसमें। सारा का सारा चारा देकर गैया खुश हो जाएगी खा के। ओहो, अरे ये छोटा सा स्टार वाला क्यों लेकर आए हो? अरे मुझे बड़ा सा भगोना लेके आना चाहिए था बाउल, तो उसमें सारा चीज बैठ जाता है। अरे अच्छा हो गया। अरे मुझे तो गैया का रोना देखा नहीं जा रहा है सच में। अरे गैया जल्दी आओ। अरे मैं भी क्या बोल रही हूँ, गैया कैसी आएगी, मुझे गैया के पास जाना होगा। अरे वाह, अरे रे मेरे पैरों में बर्तन लग रहा है। अरे रे रे, लो गैया खा लो इसे। अरे रे गैया संभाल कर। ओहो गैया तो गिर गई। अरे नहीं नहीं, ठीक है ठीक है, मैं उठाकर दे देती हूँ रिकू की मम्मी, गैया खा लेगी। वाह वाह, धन्यवाद रश्मि जी। अरे धन्यवाद की क्या बात है। ओहो, अरे मेरे खाने में आज, अरे मैंने तो कुछ भी नहीं रखा है। चलो खाना भी बना देती हूँ। Rikku chikku का वैसे भी नहाकर हो गया था, सुबह मैंने नहला दिया था। बच्चे बड़े होशियार हो गए हैं, गांव से आने के बाद खुद ही नहा लेते हैं। अरे रे रे क्या करूँ। अरे वो तो मैं भूल ही गई, वो खाने वाला चीज कहाँ पे रखा है। अरे जल्दी जल्दी से लेके आती हूँ बाबा, सारा सामान इधर उधर हो रहा है मेरा। अरे रे जल्दी से रख दो, जल्दी से रख दो। अरे वाह वाह, अरे वाह रिकू की मम्मी, वाह ये तो बहुत बड़ा मस्त मजेदार है। अरे चटपटी, वाह पॉप किंग, वाह। अरे बहुत ही बढ़िया रिकू की मम्मी, आज तो तुम्हारे घर में जश्न होगा। अरे जश्न कहीं का रश्मि जी, ये तो खाने पीने की चीजें हैं। अरे ये बहुत ही कम कीमत की है, लेकिन पता है इसके अंदर जो चीजें हैं ना, ओहो ज्यादा भी नहीं खानी चाहिए, नहीं तो आप और मोटी हो जाएंगी। <laughs> अरे क्या कह रही हो? अरे नहीं नहीं, मैं तो मजाक कर रही थी रिकू की मम्मी। अरे हाँ हाँ, वो तो चलता ही रहता है, तुम भी मोटी मैं भी मोटी, कोई बात नहीं है। चलो अभी इस पैकेट को खोलकर खा लेते हैं। अरे बेटा क्या तुम अभी खाओगे? नहीं मम्मी, नहीं मम्मी। अरे बेटा हाँ हाँ बराबर है, तुम तो अभी उठे हो, जाओ पहले ब्रश कर दो। अरे रिकू के पापा क्या आप अभी खाओगे? अरे नहीं नहीं, बगीचे में अभी तक मैंने पानी पूरा कहाँ डाला है। अच्छा अच्छा ठीक है। क्या दोस्तों आपको हमारा चैनल पसंद आया तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट्स और फुल वॉच करें गाइस बच्चों। चलो बाय बाय।